हेलो बच्चों, मेरी पाठशाला में आपका स्वागत है। बच्चों, आज हम कक्षा पहली विषय खेले करे सीखे, ठीक है? तो बच्चों, खेले करे सीखे में आज हम चित्रकला विषय करेंगे। चित्रकला विषय में बच्चों आज हम 1.2 बिंदुओं की मौज। इसके पहले की पाठशाला में बच्चों हमने पेंसिल के द्वारा चित्र बनाया है और उसमें रंग भरे थे। आज हम, हम आज हम क्या करेंगे बच्चों, बहुत सारे बिंदुओं, बिंदु बनाएंगे और फिर उन बिंदुओं को जोड़कर हम आकार बनाएंगे। तो आज की पाठशाला में हम बिंदुओं से आकार कैसे बनाते हैं इसके बारे में जानकारी प्राप्त करेंगे। तो चलो बच्चों, हम शुरू करते हैं। देखो बच्चों, यहाँ पे ये दो बिंदुओं की सहायता से ये आकार बनाया है, है ना, थोड़ा अंडाकार आकार है। तो ये आकार कैसे बनाया है मैं अभी आपको यहाँ पे दिखाती हूँ। अभी देखो बच्चों, ये दो बिंदु है, एक बिंदु और ये, ऐसे आपको पहले बनाना है, ठीक है। फिर हम इसको क्या करेंगे, इसको ऐसे यहाँ से सी की तरह करेंगे, जैसे हम सी लिखते हैं यहाँ से, और फिर यहाँ से भी हम सी की तरह लिखेंगे। तो देखो ये बन गया है ना। आप इसके लिए थोड़ा और दूरी दूरी पे करना तो आपका ज़्यादा अच्छे से आएगा। देखो ऐसे है ना बच्चों, ऐसे करके आपको करना है। और ये आकार बनाने के लिए देखो अभी यहाँ पे बिंदु बने हैं तो हम करते हैं। अभी हमको लाइन करना है, तो लाइन करने के लिए ये देखो दो बिंदु है, दो बिंदु को अभी बच्चों इसको आप पट्टी होती है ना स्केल, स्केल की सहायता से मिलाओ। इसको हम ऐसे मिला देंगे तो ये हमारी सीधी लाइन बन गई है, है ना बच्चों। अभी हमें ये चांद बनाना है, तो चांद बनाने के लिए हम क्या करेंगे, ये दो बिंदु है, ये दोनों बिंदुओं को हम ऐसे थोड़ा सा अंदर की साइड ऐसे करेंगे और फिर यहाँ से ऐसे, ये हमारा बन गया है ना।
और फिर हमें ऐसे त्रिकोण बनाना है, त्रिभुज, जिसकी तीन भुजा होती है। तो इसे, इसके लिए देखो ऐसे पहले आपको तीन बिंदु बनाना पड़ेगा, एक, दो, तीन। आप कॉपी में ऐसे तीन बिंदु बनाइए और फिर एक बिंदु को दूसरे से, फिर इसको इससे और इसको, ये तीनों को आपस में मिला दोगे तो आपका त्रिभुज बन जाएगा, है ना बच्चों। अब ये देखिए, त्रिभुज बना के एक लाइन खींचा है। आप भी ऐसे कर सकते हो, ऐसे, और फिर इसको इससे मिला देंगे और फिर इन दोनों बिंदुओं को हम आपस में मिला देंगे और ये सीधी लाइन खींच देंगे। हम्म? अभी आपको ऐसे चौकोन बनाना है तो आप क्या करोगे बच्चों, ऐसे चार बिंदु बनाओगे, ठीक है। और हम एक बिंदु को इधर दूसरे बिंदु से मिला देंगे, फिर इस बिंदु को हम इस बिंदु से मिला देंगे और फिर इस बिंदु को हम इससे और इस बिंदु को इससे मिला देंगे, तो ये हमारा बन गया। अभी हमें ऐसे बनाना है, ये तो मछली जैसा लग रहा है, तो ये भी बहुत इजी है। इसके लिए यहाँ पे हमें दो बिंदु चाहिए। हम इसको ऐसे कर देंगे और इसको ऐसे कर देंगे और फिर इसको ऐसे मिला देंगे, छोटी सी लाइन खींच देंगे। तो ये सारे आकार हम लोगों ने बना लिए हैं। अभी यहाँ पे देखो बच्चों, ऐसे आकार बनाने के लिए आपको चार बिंदु लेना पड़ेगा, एक, दो, तीन, थोड़ा ऊपर नीचे करके बच्चों। और फिर हम इसको इससे मिला देंगे, इसको इससे मिला देंगे, ये ये बन गया, है ना। ये देखो, तीन बिंदु लेके हम ऐसे भी बना सकते हैं, हम ऐसे भी त्रिकोण बना सकते हैं। आपको भी अगर बनाना है तो आप भी ऐसे चार बिंदु लीजिए और लाइन सबको मिला दीजिए। अब ये देखो, बहुत सारे बिंदुओं की मदद से पतंग बनाया गया है, तो हमें भी ऐसा ही पतंग यहाँ पे बनाना है। तो चलो बच्चों, हम देखते हैं हम क्या करेंगे। सबसे पहले ये देखो, ये बिंदु को हमने इससे जोड़ दिया, फिर इसको हमने इससे जोड़ दिया, है ना। इसी प्रकार हम यहाँ पे भी करेंगे। ये बिंदु को ऐसे जोड़ दिया और इस बिंदु को ऐसे जोड़ दिया। फिर हमने क्या किया, इसको ऐसे जोड़ दिए। ये देखो, ये सब बिंदुओं को जोड़ जोड़ के ही बच्चों आपको ये बिंदु को ऐसे जोड़ दिए और फिर इस बिंदु को इससे जोड़ दिया, ये ऐसे जोड़ दिए, ये बिंदु को इससे जोड़ा, इस बिंदु को इससे और ये। अभी ये बिंदु को ऐसे, ये देखो, है ना। तो ये हमारा क्या बन गया, पतंग, है ना। तो आपको भी ऐसे ही बनाना है। आप तो मुझसे भी अच्छा बनाओगे बच्चों, मुझे पता है, क्योंकि आप सभी बच्चों को चित्र बनाना बहुत पसंद है, ये तो मुझे पता है। ठीक है, तो ऐसे ही ना बच्चों बिंदुओं से आप बहुत सारा, अभी देखो बिंदुओं से हम सीधी लाइन भी खींच सकते हैं। ये देखो, इसको इससे मिला दिया, इससे मिला दिया, हो गई हमारी सीधी लाइन। ये देखो यहाँ पे खींची हुई है। अभी अगर हमें ऐसा बनाना है तो हम ये भी कर सकते हैं। यहाँ पे देखो बच्चों, इस बिंदु को हमने इससे मिला दिया, इस बिंदु को ऐसे मिला दिया। हम जैसे चाहे वैसे आकार बना सकते हैं, है ना। अभी हमें चौकोन बनाना है तो ये देखो बच्चों, इसको इससे मिला दिया, इस बिंदु को इससे, इसको बन गया हमारा। अगर हमें त्रिभुज बनाना है तो ये देखो बच्चों, हमने ये दो बिंदु को मिला दिया, फिर इससे इसको मिला दिया, इसको बन गया हमारा त्रिभुज। तो आप बच्चों बिंदुओं के सहारे ना बहुत सारे आकार बना सकते हो। सबसे पहले आप क्या करो, एक कागज लो। अभी इसमें तो हमारा हो गया है, एक कागज लो। आपकी वो चित्रकला की कॉपी होती है ना बच्चों, जिसमें लाइन नहीं खींचे रहते हैं, एकदम प्लेन पेज रहता है, तो आप वो कॉपी लो और कॉपी में थोड़ी थोड़ी दूर पर ऐसे ऐसे बिंदु बना दो। कॉपी में जो प्लेन कॉपी है ना वो लो और ऐसे थोड़ी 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 दूर पे बिंदु बनाते जाओ पूरी कॉपी में। अभी मेरे पास इधर जगह नहीं है, नहीं तो आप पूरी कॉपी में ऐसे बिंदु बनाते जाओ, ठीक है। फिर उन बिंदुओं को आप एक दूसरे से ऐसे जोड़ दोगे तो आकार बन जाएगा। ऐसे आपने बिंदु बनाया, फिर एक बिंदु को दूसरे बिंदु से मिलाते मिलाते आपका आकार बन जाएगा। आपको जैसा आकार चाहिए वैसे आप बना सकते हो। दो बिंदुओं की तरह तीन, चार, पाँच, छः या उससे भी ज़्यादा बिंदु को लेकर आप कोई भी आकार बना सकते हो।
है ना? तो ऐसे आपको आकार बनाना है। और जब हमारा स्कूल चालू हो जाएगा तो मैं आप लोगों का ग्रुप बना दूंगी, तो आप लोग अपने ग्रुप में एक दूसरे की मदद से ऐसे बनाओगे, ठीक है? तो आपको क्या करना है, आपको इसमें भी कृति करना है। अब ये देखो मैंने आपको बना के दिखाया ये सब, है ना? तो आपको भी इस अपनी ये किताब में इसी प्रकार करना है जैसे मैंने किया है। और ये देखो सेम ऐसा ही देख के आपको अपनी ये किताब में करना है। और इसके बाद आपको इस बुक में तो करना ही है बच्चों, इसके बाद जो आपकी चित्रकला की कॉपी है, सब लोगों ने चित्रकला की कॉपी बनाया है ना? मैंने सबको बोला था सब लोग कॉपी बनाओ चित्रकला की, सौ पेज की। तो उस कॉपी में सबसे पहले आप क्या करो, एक पेज में सब बिंदु बनाते जाओ, पूरा पेज भर के आपको बिंदु बनाना है। क्या करना है पूरे, देखो अच्छा मैं आपको बताती हूँ। अभी मेरे पास प्लेन तो नहीं है, अभी मेरे पास वैसे आपकी तरह ड्राइंग की कॉपी नहीं है बच्चों, मेरे पास ये कॉपी है, मैं सिर्फ आपको बता रही हूँ आपको क्या करना है। जैसे हमारा यहाँ से पेज शुरू होता है, आप ऐसे बिंदु बनाते जाओ थोड़ी दूरी दूरी पे, ऐसे बिंदु आपको पूरी किताब पूरी कॉपी में बनाना है। आधी कॉपी में बनाओगे ना बच्चों तो भी चलेगा, ठीक है? ऐसे ऐसे करके आपको बिंदु बनाना है। मेरे कॉपी में ये लाइन है, आपकी इसमें लाइन नहीं रहेगा बच्चों। और फिर इसमें से आपको आकार बनाना है। अभी जैसे ये हमें चौकोन बनाना है तो हमने सभी बिंदुओं को एक दूसरे से मिला दिया तो हमारा बन गया, है ना? तो आपको ऐसे ही करके बनाना है। बिंदु आप आगे पीछे ऐसे थोड़ा टेढ़ा मेढ़ा भी कर सकते हो। अभी मैंने कैसे लाइन से किया है, ज़रूरी नहीं है बच्चों आप ऐसे करो, आप ऐसे लेके टेढ़ा मेढ़ा कोई भी ऐसे करके बिंदु बना सकते हो, है ना? ये देखो आप पूरी कॉपी में ऐसे करके बिंदु बना दो, ठीक है? अभी हमको त्रिभुज बनाना है तो हम कैसे बनाएंगे, ये देखो इसको हमने इससे मिला दिया, इस बिंदु को इससे मिला दिया और इसको इससे मिला दिया, हो गया हमारा त्रिभुज। अगर हमको चौकोन डिब्बा बनाना है तो देखो हमने इसको इससे मिला दिया, इसको इस बिंदु से मिला दिया, इस बिंदु को इससे मिला दिया, ये हमारा बन गया है। और हमें पतंग बनाना है तो ये देखो बच्चों हमने इसको इससे मिला दिया, इस बिंदु को इससे मिला दिया और इसको इससे मिलाया और इस बिंदु को हमने इससे मिला दिया। अभी यहाँ पे दो बिंदु और बनाना पड़ेगा मुझे। अभी देखो, फिर इस बिंदु को इससे मिला दिया, इससे इसको, ये ये हमारा हो गया। इस बिंदु को इससे मिलाएंगे, इस बिंदु को इससे, ये हमारा क्या बन गया? पतंग। ऐसे ही आपको बिंदुओं को जोड़ जोड़कर चित्र बनाना है। अभी ये देखो, ये दो बिंदु है तो दो बिंदु की सहायता से हम चंदा मामा बनाएंगे। ऐसे करेंगे और फिर ये दो बिंदु को ऐसे मिला देंगे, है ना? कितना सरल है। और अगर हमको सीधी लाइन खींचना है तो ये देखो, ये दो बिंदु को मिला दिया और इधर बिंदु को मिला दिया, ये हो गया। अभी हमें इसमें से कौन सा आकार बनाना है? अभी हमें ये बनाना है। तो ये देखो, ये देखो, ये मैंने बना दिया है। ऐसे बिंदु बना के आप कोई भी आकार बना सकते हो। तो जैसे मैंने ये कॉपी में बनाया है, इसी प्रकार आपको कॉपी में भी बनाना है और अपनी पुस्तक में भी, अपनी किताब में भी बनाना है। ठीक है बच्चों, तो आज हमने क्या किया बच्चों? 1.2 बिंदुओं की मौज। हमने बिंदुओं से बहुत सारे आकार बनाए, है ना? बहुत सारे चित्र बनाए, है ना? और एक काम बच्चों, आपको ये जो सारे आकार है ना, ये सारे आकार एक दो तीन चार पाँच छः और ये पतंग सात, ये सातों आकार अपनी कॉपी में बनाना है। किस में बनाना है? अपनी कॉपी में बनाना है। ऐसे कॉपी में बनाना है। अभी जैसे ये आकार है, ऐसे आपको कॉपी में बना के इसको रंग कर, रंग, रंगना है, पूरा कलर करना है। अभी पतंग का चित्र है तो आप ऐसे पतंग बनाओगे और फिर उसमें रंग भरोगे। ठीक है, पतंग बनाओगे फिर इसमें रंग भरोगे, आपको जो रंग अच्छा लगता है वो भरिए। तो जैसे ये मैंने दो चित्र बनाए ना, ऐसे आपको ये सारे चित्र अपनी कॉपी में बनाना है और उसमें रंग भरना है। रंग आप लोग अपने मनपसंद रंग भरोगे, जो आपको पसंद है। आप इसमें भी अपने मनपसंद रंग भर सकते हो, इसमें भी, चांद में भी, जो आपको अच्छा लगता है। और पतंग में भी आपको जो पसंद है वो आप रंग अपनी कॉपी में भरोगे। तो बच्चों, आज की हमारी ये पाठशाला यहीं पे समाप्त होती है।
अगली पाठशाला में हम कल फिर मिलेंगे। अगर आप मेरे पाठशाला में नए हैं तो मेरे पाठशाला को लाइक करिए, सब्सक्राइब करिए, कमेंट करिए और अपने दोस्तों में ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए ताकि मेरी पाठशाला का लाभ सभी बच्चे ले सके। ठीक है बच्चों, तो अगली पाठशाला में हम कल फिर कल फिर मिलेंगे। तब तक के लिए बाय बाय बच्चों।